कि रिंग रोड पहुंच किया है सर वैसे कौन से होस्पिटल में लेके जा रहे हैं अब लोग कार्ट रोड होस्पिटल में जहां पर क्राइम हुआ है वहां पर कौन कौन है अभी कि एसाई गोपाल और एसाई मधुमती दोनों स्पार्ट में है सर सिग्नल को बंद करके एंबुलेंस को राफ्ता दीजिए कम चार्यों दोस्पिए कर तंडें हुड़ सरयान, क्वार्घज entered into the झाल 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 तो आपका नाम जानकी है? हाँ जी और आपके पती का नाम आकाश? हाँ शादी कब हुई थे आपकी? दो हफता हो गया यह लो मेरिष्ट थी आप? अरेंज मेरिष्ट हम छही साल से प्यार कर रहे हैं माबापने शादी कराई है आपके पती की तरफ से या उनकी फैमिली की तरफ से दहज के लिए कोई क्या आपको टॉर्चर किया? नहीं कल आपके और आपके पती के बीच में जगरा हुआ था कि नहीं तो आखिर आपने उसे क्यों मारा? तुमसे सवाल कर रहा हूं मैं तुमसे अगर कुछ भी नहीं था तो छे सालों से प्यार किये पती को इतनी बेरहमी से क्यों मारा? क्यों मारा? आकाश और कितनी दूर जाना है बेंगलूरू में घर लिया है तो डॉलर्स कॉलोनी या बेस्विस नगर में लिया होगा मैं तो यही सोच रही थी मा यहां से 30 किलोमेटर में बेंगलूर है आज का भाव और पॉलूशन को देख कर कोई भी सिटी के अंदर घर नहीं लेता है म रिंग रोड पकड़ने तो बीस मिनट में मैं आफिस पहुंच जाता हूँ तुम्हारे वाज सही है लेकिन मेरी बहुत शहर में नहीं आई है अगर अर्जेंट हो तो कैब मिलेगा क्या बताओ ज़रा पापा बस यही एक प्रॉब्लम थी गाड़ी नहीं थी तो बहुत तक करते हैं यहाँ पर मेरा फ्रेंड मोहन है मैं और वो एक ही ओफिस में काम करते हैं मोहन मोहन जो भी हो लेकिन अच्छा है बेटा कितनी शांती है यहाँ पर हाँ लेकिन अभी तुम आ गई तो पता नहीं क्या होगा फिर स्टॉप इट चंद्रू ठीक है ठीक है घर आ गया है उतरो ठीक है उतरती हूँ में सहाब आ गई नमस्ते में सहाब यहां पर जब से काम शीरो है तब से यही लोग तरते हैं और प्याह выполn अंदर आईए मेम सहाब पहले दाया पैर अंदर रखना तुझे बोर हो रहा है बोलके मेरा सिर्खा रही थी अभी मेरी फ्रेंड फैमिली आ गई अच्छी कंपनी मिलेगी ना आप खुश हो ना अरे नारियल तो काला निकल गया यह कैसे हुआ थेंक्स बेटा राधिका क्या है मोहन इसको दो ब्रेकफ़स्ट लिए जा रहा है अरे एक उसके लिए एक दादा जी के लिए क्या दादा के लिए दादा आओ मुझे देर हो रहा है नाश्ता करो बात करता है यह यानि कि पापा से एक हफ्टे से उनके साथ खेल रहा है यह आप उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करोंगे ना तभी आपको शब्पता चले भी खा सकते हैं यह जूस तो पीलो तुम बिल्कुल चिनता मत करो मोहन यह तो तरह तरह के खेल खेलता रहता है कोई दूसरा खेल खेल लिया तो यह भी भूल जाएगा तुम एक काम करो जल्दी से तयार हो जाओ हमें स्कूल जाना है हम पर हम कुझ जाएंगे अरे आज स्कू क्या देख रहे हूं bran अच्छ नार पार घृट करते हो क्या यहँ पार्टी क्यां इकार घर में ड्रींक तुर्ने प्मेल आरी है कहां मुझे तू नहीं तो नहीं हमाहिए पिने वाले को नहीं महसूस होता फिर से पीना स्टार्ट कर दिया क्या मैंने पिने स्टार्ट तुमने देखा है क्या दॉपारा अगर पिया ना तो कि पिया तुप क्या करोगी तुम्हें जान से मार के जेल चली जाओंगी तुम मुझे मारोगी बेटी जानू यह लो इसे डिब्बे में रख दू ठीक है माँ अरे यह क्या है बेटा यह कैसे खुल गया माँ यह मार्केट से आया हुआ डेस्टबीन है इसमें एक सेंसर है सेंगी अपने आप बंद हो जाएगा मैं दिखाता हूं आप दूर अठीए और पास आती है तो मुह खोल देती है पापा आप दोना हमेशे लड़ते हैं चली ओपर चलते हैं चलो चलो बहुत अच्छा है बेटा आजरेकर देखकर लगता नहीं था कि यह घर इतना बड़ा है लेकिन सच में यह घर तो बहुत बढ़ा है कि इस्कूर फीट हो गई घर बड़ा खृदना बड़ी बात नहीं उसको मेंटेंट करना बड़ी बात है खरीदने के दो दिन बाद सब पता चल जाता है समझ गए हाँ चलिए रूम दिखाता हूं चलो पेटा अरे यह क्या फैन भी संसर सिस्टम से करा दिया यह सिर्फ नहीं है माँ आप अंदर जाओ मैं जाओ मां अंदर जाओ मैं अकेली जाओ मा अरे क्या यह लाइट भी आटोम होती है और इसका बिल भी जादा नहीं आता है फैन्टास्टिक सुपब बेटा यह बहुत अच्छा है अच्छा इस घर में और क्या विचित्र है अरे तुम से बढ़कर विचित्र कौन है प्यारी स्टॉप इट चंद्रू कर दो अरिवारी चीं ए चौड़ो ना देख लेगा तो क्या वगी याना देखने को देखने दो जू देखे गहां किलेगा शरम नहीं है ना तुम्हेंं तुम्हें गजलुअ बेटा दो दिन में आशविन माँ खत्म होगा लेकिन तुम ने अगर जल्दबाजी किया न तो तो तरह लड़का होगा मानी देख लिया ना अरे है पिछले एक हफते से विक्य किसी से बात कर रहा है और यह ड्रॉइंग बनाता है आज कल बच्चे अपने मन की बात हमें ड्रॉइंग से बता सकते हैं यह है विक्य के बनाए कुछ ड्रॉइंग्स देखिए सारे ड्रॉइंग्स में एक चिजब कॉमन है विक्की और विक्य के पास खड़ा एक आदमी वह आदमी कौन है आप पहचान सकते हैं व्क्या को देखने से तो लग रहा है कि इसका चेहरा मेरे पिता जी से मिलता है विक्य कि दादा जी है विक्की के दादाजी, विक्की के साथ बहुत टाइम स्पेंड करते हैं क्या नहीं मैडम, विक्की पैदा होने से पहले से चला गया ओ, I'm sorry अच्छा एक और बात, विक्की अखेले में किसी से बात भी करता है ये मुझे कुछ बच्चों ने कंप्लेंट्स किये हैं बहुत दिमाग वाला लड़का है, he's a clever boy ये चोटी से समस्या है, मान लीजे आप फिर भी उसे चाइल्ड साइक्याट्रस से दिखा सकते हैं चाइल्ड साइक्याट्रस को दिखा हूँ? नाधिंग टो भरी, विक्की को कुछ नहीं होगा पहले से ही सावधान रहने के लिए हमारे डाउट्स का क्लियर होना और टेंशन फ्री रहना ज़रूरी है ये लीजे, आनन्द शर्मा का विजिटिंग काड है ये ये चाइल्ड साइक्याट्रस्ट, बच्चों को ये ही कंसल्ट करते है आप शर्मा जी को एक बर कॉल कर लीजेगा आई थिंक एक अन हल्प यो जानू, अगर मैं पेड्रूम में नहीं जाता हूँ ना तो वो उधर से वापस आएगी और डश्ट पिन कितरा मेरा मूँ खोल देखी, हम चलते हैं सुनिए, खाना खा लिया ना, उठिए बेड्रूम में जाईए क्यों हस रहा हो तुम लोग, इन्होंने कुछ कहा क्या नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं कहा इन्होंने कुछ कहा नहीं, और आप लोग ऐसे ही हसने लगे क्या मैं जानती हूँ, मुझे कुछ कहे बिना इनको खाना हजम नहीं होता है और नींद भी नहीं आती है मैंने कुछ नहीं कहा, इन दोनों को अपनी हाल पर छोड़ दो ठीक है ना बेटा, तुम लोग भी खा के आओ आराम करो दस बज रहा है ना, हम दोनों को भी विष्टर पर चलना चाहिए सुनिए, दो दिन तक मैं अपनी बहु के साथ सोँगी और आप अपने बेटे के साथ सोजाईए, समझे की नहीं, ना समझ कहीं के अरे, ऐसी स्कीम भी है क्या बेटा, आम सौरी आकाष, जानू, विष्व अल दा वेस्ट, कल सुभा अगर तुम्हारे कान को सही से सुनाईदेगा तो तुम्हारा कान क्यूट है, तुम्हें स्पेशल समझार सुनने को मिलेगा, मेरी कान इत्ती क्यूट है, क्यों? अरे, जाना पढ़ेगा नहह झाल झाल भफई प्छब ऑह ऑय जह हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मुझे नहाना है नहाना है मैं अभी तक नहाया नहीं हम दोनों साथ मिलकर नहाते तो कैसा रहेगा अच्छा अच्छा अब मुझे नहाना है तो बाहर जाओ जाओ हुष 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 प्रफ़ सब्सक्राइब करें ये इंदान! झाल झाल बहुत अच्छा है बहुत भूक लग रहेगी है नास्ता रेडी है ना अकश्टा बंद करो पहले नास्ता करो लो प्लेट लाओ आज रात को तुम्हारे फ्रेंड्स आने वाले थे आएंगे ना मा मा सब आ रहे हैं जानू तुम्हारा भाई भी आने वाला है कब आएगा दो तिन दन में ट्रेनिंग खतम हो जाएगी खतम होते ही आ जाएगा मा खाना खाके किचन में काम शुरू करेंगे अपने घर में बड़े बरतन है ना नहीं है मा शॉपिंग करनी पड़ेगी बहुत दूर है अपने पास टाइम नहीं है आज मैनिश करेंगे कैसे भी ठीक है जो कुछ भी घर में नहीं होगा उसकी लिस्ट बना लो हम ले आएंगे हम दोनों चलेंगे साथ में ठीक है मां पेक कर लाना चाहिए उसका उपयोग तो पूरे जीवन भर होगा हम उसको ऐसे फेक एक तो नहीं सकते हैं ना हमें पसंद ना हो तो भी तु साथ रहना ही पड़ता है तो पिर चंद्रू कि में में सहाब मैं बाजार से सब्जियां ले आई हूँ अच्छा किया सुनों मैं सब्जियां काट देती हूं मैं गाउं से चिलाए हूं तुम उसे तैरस पे सुखा दो और फिर आकर मेरी मदद करो समझ गई ना ठीक है मेम शाहप गुलाब जमुन पहले से त्यार करना पड़ेगा कि शाम के पार्टी जबर्दस्त होगी हम हाँ पाप गड़ गड़ कि बुद्धी नहीं है क्या तुमको पाप देख रहे थे ना कि टिम्हारी हरक्ती तुम ने क्या किया तुम नहीं पता है कि तुम क्या कर रही हो आज रात में पार्टी होने वाली है ना इसलिए गुलाब जामुन बनाने के लिए आठा तयार कर रही हूँ वाओ तुम आठा मिलाते हुए कितनी अच्छी लग रही हो तुम तो बहुत सक्सी लग रही हो प्यारी स्टाप चंद्रो तुमने अपने बेटे और बहु को देखा और उन दोनों को देखकर मजे एक सबरतस ताइडिया आया है क्या है हमारी उमर साट की होने वाली है हम आनिमून के लिए सकलेश पुर जाएंगे सकलेश पुर अनिमून के लिए पसंद नहीं तो जाने तो ना कहीं और चगे चलेंगे बैंककॉक आप जहां लेचलेंगे मैं चलने को तयार हूँ तुम्हें पसंद है लेकिन बात बताना नहीं चाहती चौरनी कहीं की प्रचंद मामी मेरी दूसरी स्लिपर नहीं देख रही है यहां है बेटा देखो ना यह लो पहल लो मोहन हम रेड़ी है मैं रेड़ी हो गया मैं साब थैंक्स गोविंद में चलता हूं मैं साब यह क्या है खाली हाँ जाए तो अच्छा नहीं लगता है ना इसलिए मैंने मिठा ही मंग जाली है ओ हो फामेल्टी मान लिया चलते हैं चलो बेटा क्या आंटी आप कल गाउं जा रही हो चार चे दिन और रोख जाती नहीं बेटी और दो दिन के बाद अच्छा दिन शुरू होने माला है मेरा बेटा और बहु फॉरें में हनीमून मनाने जाएंगी इसलिए हम तुम्हारा बेटा सिर चुका के बैठा है लेकिन खाना नहीं खा रहा है पापा उसके साथ का कोई है नहीं तो बोर हो रहा होगा मैं उसे कंपनी देता हूं है चैम चलो हम चलते हैं आज हम आप लोग खाओ खाओ बेटो यो लाइक वीडियो गेम्स हुआ हुआ कार गेम तुम्हे पसले हुआ हुआ दिस इस दर लेटेस्ट वरजन तुम्हेल हुआ हुआ शेलो प्रेस्टन गो अन जानू काजू वाली खीर कहां है सभी को दे दो बेटी मोहन काजू की खीर बहुत पसंद करते हैं और मुझसे हमेशा बोलते रहते हैं कि अपनी मां से सीकर बनाया करो खाओ बेटा थैंक यू हाई यह लो मैंने सिर्फ यह गुलाब जामुन बनाई है तुम भी लो यह लो विकी कम यूर बस करो आउंटी बहुत तुम लो पुम्हें अकाश तुझे दूं क्या राजू लो थोड़ा सा तुम किस से बात करें थी विकी कैप्टन राजू से कैप्टन राजू वह कौन है वह यह घर का ओनर मैं हूं यार कौन है कैप्टन राजू उससे बलो थीक है राजू बोलता हूं मैं क्या बोला तुम्हारा दोस्त पेट भर के खाल यह ना अब अपने घर जाओ बोल रहा था जब नीद आएगी तो इस तरह के पागलपन करेंगा इस बिल्कुल अपने पिता पर गया है ना नेक्स टाइम जब यहां आना तो अपनी वाइप क को भी लेकर आना ठीक है नेक्स टाइम यह सिर्फ अपनी पत्नी को ही नहीं अपने बेटे को भी साथ लाएब वैसे तुम्हारी बेवी की डिलेवरी दे उसका क्या हुआ दो दिन में बच्छा हो जाएगा मैं भी गाउं जा रहा हूं आपको शर्म नहीं आती क्या इसमें क्या बात है मेरे किचन में अगर काजु की खीर रखी रहे तो रात भर यह उसे खाने के लिए गूमते रहते हैं रात भर दस चक्कर लगाएंगे कि रात भर खुमता रहोंगा लेकिन यह रात भर खर्राटे मारते रहेंगी यह जो ठीक है अंटी में चलती हूं अब अंकल अब दो में चलती हूं आणी अ बाए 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 अधाक भाए आ अटक का दो करे भाज़ करे लाइ दिया ठार है झाल झाल सुन्दर्यों तुमने इसका एक अवतार देखा है तुम एक हपते साथ में रहो हर रोज एक अवतार दिखाएगी नए नए अवतार दिखाएगी अब चुक रहे हैं अरी से शादी करने के बाद तीसरे तीन ही हार्ट अटाइक से चला गया होता एक दिन रात में मैं सो रहा था यह सामने आई आधी रात को आग भाण के देख रही थी मैं भी तुम्हारी तरह ड़के घबरा गया था ऐसा करके उस दिन मेरे ससूर जी बोले अरे इसे नीद में चलने की बीवारी है तो में डरने की जुरूरत नहीं है अरे हम लोग भी यहां डर जाते ते गर पे लग जाएगी ऐसा सोच करके मैंने बेट सीट उड़ा दिया था इसे ठीक है ठीक है देर हो रही है लेट हो जाओगे नहीं तो सुनिये आपने अफना फोन लिया ना चलिए ठीक है मैं डॉप करके ऑफिस जाता हूं वैसे तुम घर में बैटके करोगी क्या इनके साथ चली जाओना वो लोग कोई परसी में जा रहे हैं वहां मैं क्या करूंगी जाके अहां लेकिन इतने बड़ी घर में तुम मुझे अ सब्सक्राइब करूंगी तुम कब आओगे यह सोच सोच के इंतजार करूंगी यह बताओ आज तुम क्या पहने वाली हो आइड़न नो मेबी ब्लू क्या ब्लू हां साड़ी ब्लू वह बात नहीं अंदर क्या पहनों कि ची आकाश ओके फोन करना मुझ रोवाइं टिक बात क्या ब्लू हुआ हुआ है क्या ब्लू हुआ है क्या ब्लू है झाल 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 दादा जी चीटिंग मत करिये इसको यहां रखिये अब यहां अब मेरा मंत्री आपके सैनिक को मार देगा फिर आप क्या करोंगे इसको जैस खेलना किसने सिखाया तुमने शिखाया नहीं मैंने तुन नहीं सिखाया दादा जी जल्दी खेलो और कितने देर लगाओगे तुम किसके साथ खेल रहे हो दादा जी के साथ दादा कहा है यहां बैठे आपको देखो यहां अगर दुबारा दादा का नाम लिया ना तो तुम मार खाओगे जा बेट लेकर आओ चलो बाहर खेलते हैं मैं अपकी सथ नहीं खेलूंगा विकी रुको विकी बेटा क्या मोहन चोटे बच्चे को ऐसे हैंडल करोगे क्या तो कैसे हैंडल करेंगे च्छे बेटा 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 क्यों मम्मी धाटी मुझे अवेशा दाठते क्यों बेटे हैं बेटा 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 तुम मेरी हल्प करोगे तो चलो मेरे साथ है हाए अंटी मम्मी ने बॉक्स भेजा है ओके क्या विकी कूल की चुट्टी थी आज नहीं मैंने चुट्टी कर ली अंकल के प्लेस्टेशन में मैं गेम खेल लूं क्या ओके शा खेल लो टांक्स अंटी हाए राजू तुम भी गेम खेलोगे क्या देखो वो प्लू कार मेरी है और वो पुलिस कार भी मेरी है समझे राजू गेम खेलना नहीं जानते हो स्लो खेलो मेरी कार से मत टक रहो समझे प्ला राजू तुम्हें गेम खेलना नहीं आता तुम मेरे साथ मत खेलो जाओ जानकी विक्की विक्की क्या से मैं हो तुम मामी विक्की विक्की मामी तुम वहां उपर क्यों चड़े थे ममी मैं नहीं चड़ा था कैप्टन राजू ने मुझे चड़ा दिया राज साज करता रहेगा तो एक मारूंगी तुझे चल घर चल सुरी जानकी इस ओक्ये चल घर चल तेरे पापा को सब कुछ बताते हुमें कुछ नहीं किया जादर बॉल नहीं कि अधि अधि कि अधि अरे इतना डर के हॉररर फिल्म कौन देखता है मैं चैनल चेंज कर दो मैं देखने चाहती हूं देखेंगे अच्छा लग रहा है मुश्किल है हॉरर फिल्म से डर लगता है और देखना भी है जाने अगर तुमको दरने का इतना ही शौक है तो टीवी बंद कर दो और अपनी सासू मा की सकल लगातार दस मिर्ट तक देखती रहूं दर से बुखार भी आ जाएगा इस टॉप इट चंदरू फिल्म देखोना ए रे इसको काउन देखता है वसकिया करते थे तो में पेड़ पर चढ़ करते थे वह से बचपन में पीड़ पर चड़ता था इसा में यह था आज वो आकाश के घर की सीलिंग फैन पर चड़ गया था सेलिंग फैन में किसने चड़ाया उसे वहां जब मैंने उसे पूछा तो उसने बताया कि कैप्टन राज ने उसे वहां चड़ाया कैप्टन राज वो कौन है मुझे क्या मालूम अब चुप रहने से कोई फाइदा न झाल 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 कर दो भीज़ वो में जरीत आदको पनी कर रहां एंग हुँँँँँँँँँँँँगा लोओ vors अख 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 कि पार पार अधर नार्व मैं टकेट एम खरूँ किया हरा आप बात में ठीक हो जाया हमारी टिकट को छोड़ तुमारी इंटरनेसमाल टिकेट है आखरी मिनट में कैंसल करोगे तो लास होगा ना तुमारा मैं इसे समाल लोगा तुम चिंता मत करो मैं इसका खयाल रखता है मैं समझ गया तुम चिंता मत करो चलो चलो ट्रेन का टाइम हो गया है ना चूट जाएगी तेखो तुम रात में चलती हो और तुम्हारी कोई चैन कट कर दे तब समझोगी चलो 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 सुपए की ट्रेन है इसलिए अच्छा है अगर कहीं रात को ट्रेन होती और तुम नीद में चलती और बाहर गिर जाती तो उपर गोविंदा गोविंदा नाम जबना पड़ता है पापा आप चुप रही है ना लगता है मां को बहुत दर्द हो रहा है इस प्रे करने से दर्द कम हो गया है बेटा जानू तुम वहां पहुचते ही हमें फोन करके बताना की सेफ ली पहुच गई हमें फोन करना भूलना मत समझी ना ठीक है माई बिटा गौविंद जी साब ना चलता हूँ बाई जानू और बाई पापा थांग यू है बनूर से फौरंड की ट्रिप में फर्स्ट क्लास की सीटों में बहुत सु विदाबन होती है उसके बारे में क्या सोचा यह एक्शुली मैं वह सोच रही हूं मैं यह सूच रही हूं कि फॉर्सुलास सीट में आ अरे हां यहां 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 तो वहां मजा नहीं आएगा ठीक जाओ आओ बेटा ट्रेन का टाइम हो गया है हाँ चलो मैं लागिज पाक करती हूं वैसे आज कौन सा कलर स्टॉप इट आकाश आख लो ओकी जीब दिखा बटा ठीक है दिन में तुम क्या खाते हो इटली तुम रोज इटली घाते हो हाँ डॉक्टर यह रोज इटली खाता है कभी कभी मैं इसे क्यलोग्स खिला देती हूं बेटा जरह इदह रहो रोज दूद तो पीते हो ना अचाइब मुझे दूद नहीं पसंद के तुम्हें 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 क्या पसंद है चौकलेट पसंद है ना हम वरी गुड येलो चौकलेट एक और दीजे वह मैं अपने दादाजी को दूंगा ओ सुरी येलो ये बताओ तुम्हार दादा काहा है यही तो बैठे ओके बिटाओ के अशार तुम बाहर अपने दादा के साथ के लो जाओ ओके सरेक्षार रिपोर्ट हां थैंक्यू कि सुनिए कि मैं आपके बेटे के बारे में बताने से पहले मैंने एक पेसेंट को हैंडल किया था उसके बारे में बताता हूं कि देखिए ये लड़की का नाम कलपना है अभी इसके उमर अठरा वर्स की है इसे सोला साल की उमर में मेरे पास लाए थे इसके परिवार वालों ने भी बहुत कश्ट सहा ये लड़की सारे विशय में एक साल फेलोगी सुनो एक बार उसने डिप्रेशन में जाने के बाद आत्मात्या करने की कोशिश की ये लड़की एक दिन उसने सारी किताबों को लेकर रूम बंद करके पढ़ने लगी और मेरत करने लगी उसने दस्वी क्लास में चानबे परसेंट मार्क्स लेकर पास हो गई कैसे बताएं कि दिन भर उसके पिता उसके पढ़ाई के साथ दिखाई दिया करते थे लेकिन सस्तो ये है कि उसके पिता उसके पैदा होने से पहले मर चुके थे अभी वो अच्छी तरह से पढ़ती है और उस वक्त से उसके पिता कहीं नहीं दिखाई देते अब तो वो जैसे मायावियों की तरह ही गायब हो गए लेकिन इस केस के बारे में आप हमें क्यों बता रहे हैं बताता हूँ बताता हूँ ये देखिए ये उसके सिर का एकसरह है ये 16 साल की उमर में कलपना के सिर का एकसर एक इन दोनों एकसरे में खास यत है ये देखिए दोनों में छोटे छोटे ब्लेक स्पोर्ट दिख रहे है इनके आंतरिक भाग में अंतर है मतलब जब बच्चा पैदा होता है और दो साल का होता है तब तक ये माथा है ना बहुत ही कमजोर होता है जब बच्चा छे साल का हो जाता है तो ये माथा मजबूत हो जाता है इस तरह से विक्की अभी तक उसका माथा मजबूत नहीं हो रहा है बहुत साल पहले हिंदू और बुद्धोस के माथा के अंदर भी ये जो दिख रहा है ना माथे पर सैकणों चक्र हैं ऐसा हम मानते हैं शरीर के अंदर की बातों को जानने के लिए और मनुष्य के मनोस्तियों को जानने के लिए ये इन सहस्त चक्रों पर भरोसा किया जा सकता है मतलब ये जो चक्र है ना इसको spiritual gateway कहते है ओके और medical science वाले भी मानते हैं इसको science की बात हो या वेदान्त की बात हो दोनों को मिला कर simple बताएं simple बताएं तो छोटे बच्चों एक साल तक होने तक उन्ही आत्माएं दिखती है मतलब हम कह सकते हैं कि आत्माओं से छोटे बच्चों को connection है और इसे ही spiritual connection कहते हैं तो उसको आत्मा दिखती है क्या हाँ और उन्हें ये आत्माएं दिखाई भी देती हैं और जिनको आत्माएं दिखेगी वो बात भी करेगी और आत्माएं बाते करेंगी तो उसे सुनाई भी देंगी कल्पना का माथा जब से स्ट्रांग हुआ तब से उसको उसके पिता दिखना बंद किये विक्टी के विशय में भी ऐसा ही होगा ये मैं कहना चाहता हूँ वाव क्यों? भरोसा नहीं है? सब्जेक्ट बहुत ही है भी है सुरी, नो ओफेंस पर आपके बात मुझे भरोसे वाली लगती है हमें समझने वाले कुछ लोग इस बात पर भरोसा कर लेते हैं भूत आये तो उग कुट्ते भोगने लगते हैं ये बात कोई माने यानमाने लेकिन सच है जब भूकमब और सुनामी आते हैं तो बक्षियों को और जानवरों को सबसे पहले मालूम पड़ता है ठीक उसी तरह से बच्चों के पास भी वो सेंस होती है और हम लोगों के पास बिलकुल नहीं होती है बच्चों के दुनिया के बारे में हमने बहुत सारे रिसर्च किये हैं इसलिए उस पर विश्वास करना पड़ेगा ब्लाइंडली विश्वास करना पड़ेगा समझ गया है और विकी को उसके दादा दिखाई देते हैं अब ये भरोसा करना आपके उपर डिपेंट करता है अगर उसको ये सच दिखाई देता है तो विकी किसी दिन अपने दादा के बारे में सवाल करेगा नहीं तो विकी ने अपने दादा को इमेजिन किया ऐसा समझेगा इमेजिन करने दो इसमें क्या गलत है अगर विकी नॉन्वेज नहीं खाता तो कोई बात नहीं समझें कैल्सेम सप्लिमेंट शुरूगे जिये माथे के ऊपर का भाग इस्ट्रॉंग हो जाएगा इस्ट्रॉंग होने से मदन मिलेगी दिखें मोश्ट इंपॉर्टन बात यह है कि आप दोनों को अपने बेटे को ज अच्छा है यह क्या नहीं चाहिए कोई बात ने मैं खाव लेता हूँ विकी चलो चलते हैं कि मैरी बात ध्यान से सुनू आज से सारे खेल हम साथ में खेलेंगे कोई भी खेल खेलना मुझे वोलो मैं साथ में खेलूंगा और दादा के साथ राज के साथ खेलना बंद करो समझे ना दादा जी को मैं बहुत प्यार करता हूँ डाड़ी दादा मर चुके हैं तुम्हारे पैदा होने से पहले उमर गए थे वो इस दुन्या में नहीं है समझे चैंग दादी क्या है दादा जी ने आपके सीट पर लगाने बोला है दादा का नाम नहीं लेना है कहा ना कहा ना तुझे श्टॉप एट मोहन बच्चों के साथ ऐसे बात करते हैं तुम इससे ज्यादा प्यार करती हो महंगा पड़ेगा तुम्हें हलो हाई बेबी तुम क्या कर रही हो मैं पैकिंग कर रही थी अच्छा तुम कब आओगे मैं जल्दी आओगा है यूनो सम्थिंग बस कुछ ही दिर में हम दोनों माइल्ड है क्लब में चलेंगे माइल्ड बाइक क्लब ये क्या है हम दोनों की स्वागरात यानि की पहली रात दस किलो मेटर उपर मतलब फ्लाइट की फर्स्ट क्लास कैबिन में होगी मतलब मेरे दोस्ते एक क्लब उपे निया है तो हमें भी गुलाया है सो हमें भी वहां मेंबर्शिप मिल रही है हमें वो क्लाब मेंबर्शिप नहीं चाहिए लेकिन मुझे चाहिए यह जानू यह संदिकी में पहली बार अपॉर्चिनिटी लाइफ में और हम दुनों साथ में रहेंगे कितना मसाएगा ना ची स्मेल आरी है है बेटशीट यह मैं नहीं घर में दारू के स्मेल आरी है है मुझे नहीं आती है इसमेल तुम्हें क्यों आती है ओ मैं तो भूल गया तुम तो बहुत जादा संसिटिव हो ठीके ठीके घर जल दी आओ हाँ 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 ओके बाई कितने वजे की फ्लाइठ है हे साथे दस बजे हनी मुन फोरें जी लगी ब्रादर ऑल्ड़ अब्रेस्ट्व थेंक यू थेंक यू अलबब्स थेंक्यू थेंक यू थेंक्यू थेंक्यू अलबबस तो ऐट कोई डाए तो फोन करना मुझे क्या डावचर चलल बताताओ मैं आकाश आकाश सब कुछ गरबड हो गया आकाश संच zien कि अ कुछ पयू हो लáसे टूवा काश मुट कुछ light कि अ के अ vale है रेख वसे हो गया कि अ सहसंद कुछ यूपकाश अे कामC सर प्लीज, ट्राइटो अंडरस्टेंड, इट्स माई हनिमून, फ्लाइटिकेट्स होटल नुम्स के पेमेंट हो चुके हैं, ये सब लास्ट मोमेंट पे कैंसिल करेंगे, तो सब गडबल हो जाएगी सर, अगर तुम हैदराबाद नहीं जाओगे, तो हमें कंपनी बंद करना पड़ेगा, आकाश, सर, वो क्या है न, प्लीज, ट्राइटो अंडरस्टेंड, सिर्फ एक कंप्यूटर नहीं, पूरा का पूरा में सर्वर ही कोलाप्स हो गया है, पी पी यो ऑपरेशन सब डाउन हो गया है, आपको हैदराबाद जाना ही पड़ेगा, और कोई रास्ता न ही होगा, नहीं तो मेरी नौकरी के साथ साथ तुम्हारी नौकरी भी चली जाएगी, नाओ, हाई, है जानू, क्या कर रही हो तो, मैं, फिल्म देख रही हो, फिर से ओरर मूवी देख रही हो, हम, आप अभी तक आए क्यो नहीं, सौरी बेबी, बैड नियूस, आज रात में हम नहीं जाएंगे, वाट, क्या हुआ, हैदराबाद में फुल सर्वर डाउन हो गया है, इस आज रात में मेंबर्शिप होगी, यह सब सोच के, मैं बहुत सपना देख रही थी, है, डूंट वरी सुटी, चिंता मत करो, कल रात में मेंबर्शिप बनेंगे, है, तुम्हारे लिए, तुम्हारा फेवरेट, ब्लैक पहना है, सुनो, मेरा दिमाग पहले से खराब है, यह स्वर्ण गचाल अब, तुम्हारे अटने सपले मैं तुम्हारे सामने आजाओगा, लव यू, लव यू तू बेगी, बाई, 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 अज़ आख आउ कर दोजाब नहां है झाल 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 यहां पर सब कुछ गड़ब हो गया है लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि यहां फाइंड आट हो गया है मौर्निंग कैसे भी काम हो जाएगा ठीक है तुम सोचो मिस्यू बाई बाई मिस्यू झाल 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 हाई हाई अंजर आईये दा प्लीज कोई बात नहीं क्या हुआ जान की तुम्हारा हनी मुन कैंसल हो गया क्या हनी मुन कैंसल नहीं हुआ है झाल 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 हाई गद्मार्निंग गद्मार्निंग जान के आज आप जल्दी उठोई हैं मेरी मां रही है रेलो इस्टेशन जाना है से यू लेटर बाई झाल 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 कैसे हो फ्लाइट लाइंड हो गई नहीं जानू अभी तक काम खातम नहीं हुआ दोपहर की फ्लैट से आऊंगा इसका मतलब रात बर तुम सोई नहीं हो नहीं अब जानू वन सेकेंड मुझे कॉल आ रहा है मैं बात करता हूं हलो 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 गौरी आजाओं पर आपकी बद्गू ओ मम्मी आओ ना कैसी हो मैं ठीक हूं तुम कैसी मैं ठीक हूं इधर दो क्या हुआ इतना लेट कैसे हुआ कुछ पूछो मत सिगनल ना मिलने की वज़ा से आउटर में आधा घंटा रोक के रखा था बोर हो गई मैं तो अच्छा कहां गया मेरा पोटा कहीं नहीं दीख रहा है जल्दी आओ ना स्कूल जाए नहीं देर हो रहे मुझे रोज ते तम टाइम से आते हो लेकिन आच क्या हुआ ठीक है अब मैं शाम में आके मिलता हूं बाई विकी दादी बीटा अभी तुम स्कूल जाने के बारे में किस से बात कर रहे थे दादा जी से दादा से हाँ दादा जी रोज में साथ स्कूल जाते हैं आज आप आए हो इसलिए उन्होंने कहा कि आज मैं नहीं जाऊंगा बहुत दिनों से नहीं आये दादा तो आज कैसे आएंगे बताओ दादा जी कहीं जा रहे हैं आपका भी वहां साथ लिख के जाएंगे ऐसा बूल रहे थे आज बहुत हो गया तेरा पकवास बंद कर कुल जाना है स्कूल कर टाइम हो गया है चलो चलते हैं मां में आफिस या बेटा यह सक्या है राधा दादा आये हैं ऐसा कह रहा है यह बहुत लंबी कहानी है सासु मां आप पहले फ्रेश हो जाएए मैं बाद में बताती हूँ जिया दोर स्थानी कुम। आपस्तों करें पिमेफ से व्प फिल्कोजस की इσιा भी जाओ कि उन्यम सब्सक्रादा पादत हNow उन्यम गयन सब्सक्रादाग उन्यम को हमें उन्यम वन्यम कर दो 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 झाल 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 गोरी, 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 क्या हुआ हुआ में सहाँ? गौरी कुर्से पे उपर फुट्प्रिंट है कोई है उपर कोई है गौरी जा के देखो ना गौरी ठीक है हुआ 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 है सब्सक्राइए गौरी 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 भूत को देखा उपर है ना कोई मैंने सब देख लिया कोई नहीं है क्या कोई नहीं है पर आवाज तो आई थी अरे मुझे तो कोई आवाज नहीं आई मुझे बाहर कुछ काम है मैं चलती हूं बाद में आती हूं मेम साहब गौरी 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 गौर आज फिर पन्तान never कि अपने दादा से दिखाने के बाद क्या करें हमें तो एक समझ में नहीं आ रहा है और उधर ये विक्की अपने दादा से खेलना बंधी नहीं कर रहा है राधा? अरे जानू, आओ ना अंदर आओ, आओ कॉफी पियो नहीं जानू, ये मेरी सासूमा है हमेशा तीर थियात्रा में रहती है कभी कभार हमारे साथ रहने आती है सासूमा, जानू का पती और मोहन एक ही ऑफिस में काम करते हैं ये हमारे पडोस में ही रहते हैं इन दोनों की अभी अभी शादी हुई है नमस्ते अंटी नमस्ते बेटी आओ जानू, बैठो ना कल रात हम लोग इनके घर पर गए थे तो वहाँ पर कोई राज उससे बात करने लगा था पता है जानू, हमारा विक्की जो लोग दिखते नहीं उन लोग उसे बात करता है वो क्यूं खेलता है उसे वो लोग दिखते होंगे तब ही बात करता है हाँ, कहते हैं चोटे बच्चों को आत्माएं अक्सर दिखती हैं। तुम्हारे ससुर जी और मैं बहुत सालों तक ट्राइबल एजनसी में काम करते थे। वहां के लोग इन आत्माओं पर बहुत विश्वास करते हैं। तेज सालों तक हम लोगों ने वहां पर तंत्र, मंत्र, भूत, प्रेत, बाधा ये सब कुछ देखा हुआ है। उस सब के सामने तो विक्की का इस तरह से बात करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। क्या सासुमा इस जमाने में भी आप इस तरह की बातें करती हैं। कोई सैटान नहीं होता कोई भूट नहीं होता। होता है... ते जानु, कॉमन है, यार? नहीं, हमारे घर में कोई है। आखे कोन है? कोई है, मालूम नहीं… बगर कोई मेरे बाल पकड़ की दिवार में पट्टक-पट्टक के मुझे बाहर आथा। कौन है जानकी कौन है मालूम नहीं मुझे कोई भी दिखाई नहीं दिया रिलेक्स जानू है रिलेक्स सासुमा लगता है जानू किसी बास से डर गई है हलो हे राधा मैं आकाश बोलो जानकी फोन नहीं उठा रही है आपके घर में क्या हां है अरे ऐसे कोई करता है नई जगह पर आप उसे अकेली छोड़ कर चले गए वो बिचारी कितनी घबराई हुई है पता है क्या घबराई है जर्रा उसको फोन दो ना देती हूँ जानकी ये लो आकाश का फोन है बात करो सासुमा मैं अभी आती हूँ आप एक तुम्हारा फोन कहांपर है घबरा गई हूँ दर तो लगेगा ही राट बर होरर मुवी देखोगी तो डर तो लगेगा ही तुम घर जाके फोन अपने पास रखो बार बार रादा की फोन से बात करेंगे अच्छा नहीं लेगा ओके मैं तुम्हें फोन करता हूँ जानकी रोम अथ बेटी सब ठीक हो जाएगा कोई नहीं है कि लेकिन कोई तो है कुछ नहीं करेगा लेकिन कुछ तो करता है अब तो क्या तुमने उस घर में देखा नहीं कि कोई आदमी है या नहीं है हां वो मुझे फॉलो करता है वो मुझे देखते रहता है मेरे कपड़े बदलने के वक्त मेरे काम करने के वक्त मेरे सोने जाने के वक्त मैं नहानी जाती हूं उस वक्त वो मुझे फॉलो करता है मैं उसे दिखती हूं लेकिन वो मुझे नहीं दिखता तुम्हारा मतलब कोई तुम्हें देखता नहीं है लेकिन वो आदमी है तो तुम जानती कैसे हो वो आदमी है यही यही सवाल तो पूछ रहा हूं जब वो दिखता नहीं तो पता कैसे चलता है कि मैं और तुम और तूम और तूम है कि अधी से मेरे मॉबाइल से तुम्हारे मॉबाइल से कहा पर है तुम्हारा मोबाइल घर पे है तुम्हारे घर में तो कोई नहीं है ना तो फिर कॉल किस नहीं किया होगा नहीं जानती आंटी चलो तुम्हारे घर चलते हैं नहीं आंटी वो घर में नहीं जाएंगे आंटी जानू मैं हूँ ना तुम चिंता क्यों करती हो चलो देखते हैं कॉन कॉल कर रहा है नई प्लीज धिन kसिव कोई नहीं से कोई बहूत कुछ नहीं करेगा तुम चलो मेरे सार्थ तुम्हें डरने की जबत नहीं है तुम बिल्कुल मत डरो रिषिब के अधिस मैं किसी दूस से लिए तुम आजाओ चलो अंदर चलो चलो आओ अँटी अंदर मतचाहिए अंटी मैंने कहा ना तुम डरू मत अंदर चलकर देखते हैं की कौन है चलो नहीं आणटी नहीं चलो अंदर बेटी आओ अंदर जाहिए इस घर में कुछ तो है आओ आंटी नहीं नहीं आंटी मुझे नहीं जाना आंटी जानू अपना मोबाईल लाओ तो लेके आओ ना जाओ लेके आओ यह बहुत खतरनात बूत लग रहा है चलो इसके लिए कुछ सोचेंगे राधा फोन कर रही है हेलो जानों तुम दोनों अपने घर में हो सासों मां को फोन दो ना राधा हां हलो बोलो ममी विकी के स्कूल से फोन आया था वो घर आने के लिए जित कर रहा है मैं स्कूल जाने आती हूं ठीक है ठीक है लो चलो बेटी चलो सुनो जानकी जो लोग जन्म और रित्यों के बीच में फसे हुए होते हैं उन्हें हम आत्मा कहते हैं ये आत्मा दो तरह की होती हैं एक तो अच्छा काम करती हैं और दूसरी बुरा काम करती हैं बुरा काम करने वाली इन आत्माओं को हम लोग भूत प्रेत ये सब कहते हैं ऐसी ही कोई बुरी आत्मा तुम्हारे घर में रहकर तुम्हें तंग कर रही है लेकिन उस आत्मा को पता नहीं है कि भगवान के आगे उसकी एक नहीं चलेगी समझ गई ना तुम? चलो, हम चलते हैं ना अंटी, उस घर में नहीं जाना अंटी, नहीं आंटी सुनू बेटी, अगर तुम इस तरह भैवीत होती रहोगी तो जिन्दगी भर छोटी-छोटी बातों से डरती रहोगी इस समस्या का क्या समाधान है मैं अच्छे से जानती हूँ तुम्हारे अंकल ने और मैंने ऐसे बहुत से केसस देखे हैं चलो मैं बताती हूँ, उसे घर से कैसे भगाना है, मैं दिखाती हूँ तुझे, चलो मेरे साथ चलो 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 तुम्हारे अंकली डर्माद जानू, जाओ बेटी, एक लोटा जल्लो उसमें तुलसी का पत्ता डाल कर ले आओ जाओ नीलान जनम समा भासाम रभी कुद्धरम्य माकरजम्द नीलान जनम समा भासाम रभी पुद्धरम्य माकरजम्द नीलान जनम समा भासम रवी पुत्रम्यमा ग्रजम भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो प्रभू इस घर से भगाओ भूत प्रेत आत्मा को हमारी रक्षा करो प्रभू हमारे उपर कृपा द्रिष्टी करो भूत प्रेत की छाया इस घर से भगादो भूत प्रेत से बाधा मु हे बजरंग बली इस घर को मुक्त करो भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो प्रभू भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो बजरंग बली हे महावीर भगवान भूत प्रेत से इस घर को मुक्त करो हे बजरंग बली भूत प्रेत सब दूर करो हे महावीर भगवान बूत प्रैत से मुक्त करो इस घर को महावीर जब नाम सुनावै, भूत पिसाच निकट नहीं आवै, हे भगवान बजरंग बली। भूत प्रेत नश्ट करो, भूत प्रेत का नाश करो, इस घर को प्रेत बाधा से मुक्त करो, हे भगवान बजरंग बली। महावीर जब नाम सुनावे भूत बाधा से मुक्त करो है भगवान बजरंग बली महावीर जब नाम सुनावे भूत प्रेत भूत को भगाओ भूत मेरे निकट नहीं आवे भूत को भगाओ भूत मेरे निकट नहीं आए भूत को भगाओ भूत मेरे निकट नहीं आवे भूत को भगाओ भूत भगाओ भूत भूत प्रेट निकट नहीं आखाई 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 जानु मैं जानु मैं अखाई जनु जनु क्या हुआ एम्बूलेंस भी आए थी किसके रही आई थी मोहत की माँ आपनी घर में आई थी ओपर से ओपर से नीचे गिर गया गिरा दिया कॉन गिराएगा चलो मैं देखता हूं जानो मैं हूना चलो अंदर नहीं आकाश प्लीज जानो वाट्स रॉंग विदियों क्या हो गया तुम्हें नहीं आकाश हम यह से बहुत दूर चले चेक घर के एक रिलक्स रिलक्स जानो पहले रूना बन गरो मैं भी अंदर नहीं जांगा लेकिन तुम रोना बन करो हामें काम करते हैं चलो कार में बढ़ो कहें भूंग आते हैं चलो कुछ कुछ जानू, क्या हुआ है बताँ हमारे गड़ में भूत है मेरे बाल पकड़ के मुझे दिवार से ओके रिलैक्स रिलैक्स रो मत रो मत यान submitted शली हुल से में जान्षक्या अड़ांटी कि day घर में क्यों नहीं आओगी जानुए वो घर में भूत है ठीक है ओके तुम्हें उस घर में जाना पसंद नहीं है तो मैं भी नहीं जाओंगा हम लोग कल अस्ट्रेलिया जाएंगे वहां से आने के बाद दूसरा घर देखेंगे सिर्फ आज रात उस घर में रहेंगे चलो अब मैं उस घर में एक दिन एक रात भी नहीं रुक सकती प्लीज आकाश प्लीज ठीक है जानू ओखे आज रात में हम होटल में रुकेंगे हमारे बैक्स पैक कर लो ठीक है चलो हम बैक्स लेकर होटल में चलते हैं अच्छा ठीक है तो मंदर मजनम में अंदर होके आता आकाश तुम मुझे मंदर लेकर चलो प्लीज ठीक है चलो आओ चलो चलो हेलो अकाश मा कैसी अब आई सियो में है मल्टिफल फ्रेक्चिर सेवल इमिग्रेट्स जानू और मैं होस्पिटल आ रहे हैं अभी मताओ यहां पर आई सियो में अलाओ नहीं करते हैं तुम कल रात सोय नहीं बोल रहे थे हम कल मिलते हैं आरी ओके आमों के यार हैल्प की जर आई सियो में मल्टिपल फ्रेक्चर अब अब कि अब कि अब तो बैं कांपर ओपर या नीचे नीचे सोफे के पास है जानू प्लीज कम इंसाइड कुछ नहीं होगा हुआ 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 पर वर मेंगया जाहा है क्या हुआ अकाश तैर पंक्चर हो गया है डिक्की में स्टिप नहीं देखता हुआ अब गाट आप बलीव दिस क्या हुआ अकाश दोनों तैर्स पंक्चर हो गया है तो अब ही क्या करें वेट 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 एम थिंकिंग अ हां मैं कैप के लिए फोन करता हुआ है करें अब करोट करमें किस जगापर साथ कनकपूर रोड सिर्ट किलोमेटर अंदर आएंगे तो कौन कोड़ विला मिलेगा वहां क्यों कॉल करना सारी सर उस रोड पे कोई केप सर्विस नहीं है सार थांक यू वेरी माच चैप पाकाश वेट हेलो रेट्यो कैप हेलो कैप चाहिए कनकपूर रोड में कैप सब बिजी है सर यहां आने के लिए मिनमम टू आवर्स लगेगा अरे बैंगलोर से 33 किलोमेटर है सिर्फ उसके लिए दो घंटे अरे हम होटल में क्यो रहेंगे मोहन का घर खाली है हम वहां रह सकते हैं येस बोलो मोहन तुम्हारे घर की चावी चाहिए कहां पर है मेरे घर की चावी लेकिन क्यों कुछ नहीं एक छोटी सी प्रॉब्लम है आज रात तुम्हारे घर में रहना चाहता हूं गोविन के पासे उससे ले लो वो दे देगा थैंकियो सो मच बाई कि गोविन के पास एक चाबी है मैं ले कि आतो हूं मैं भी चलती हूं कि गोविन कि गोविन कि गोविन सर बोलिये सर कहां हो तुम सर मैं गोविन को गौव छोड़ने के लिए बस्टेंड जा रहा हूं मोहन सर की चाबी कहां पर है मेरे पास है सर अपनी पतने को गौव भेजने के लिए बस्टेंड गया है चलो चलते हैं हाई अकाश तुम कहा हो घर के पास हो यार है दोपहर में आया था मुझे यार तेरी एक छोटी सी हेल्प चाहिए यार मेरी कार का टायर पंचर हो गया तुम सिटी तक हमें ड्रॉप कर सकते हो गया यार मैं मैंसूर जा रहा हूं मेरी वाइफ की डिलिवरी है ना इसलिए ओ ये बात है एन्यवे ओल दबैस थैंक यू यार बाहे कि अधो अधिनिंग तेट्यो कैप मैं हू यार कन करोड से कॉल किया था मैंने बोला था ना सर वहां आने में कम तो घंटे लगेंगे टो के नु प्रबलम कैप बच दो कने कुलो मेंटर रंगे तो कॉन कोड़ वीला मिलेगा मैं रोड प्या कॉल करने लिब का टॉल ए जनो कैब आने में दो घंटे लगेंगे तब तक हम यहां रहेंगे किया अब घण वे आपने घर में जाने के लिए डिर्क ऐसा एक चलो मेरे नहीं स्मुआ प्राइब आकाश नहीं नहीं प्लीज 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 अधाश नहीं चलो कर दो नहीं बड़ो च्छू आपका प्लीज प्लीज आपकाश लास नाइट जोज विए बूच लगी है फ्रेज में कुछ है कहने के लिए कुछ भी नहीं है बाहर जा रहे है यह सोचकर पूरा फ्रेज खाली कर दिया लिए भाड़ा पौरा खाली कारेज आरेज भाड़ा बार शुर्च आरेज अंच में रहे हैं हेलो रेडियो कैप हेलो सर में नारायन बोल रहा हूं हाँ बोलो सर में कनकपूर पिकप के लिया है लेकिन उनका फॉन सुच ओफ है सर हाँ उसने कोई और कैप ले लिया होगा तुम वापस आजाओ ठेक है सर कि कैप वाली को फोन के दो गंटे हो गया लेकिन अभी तक नहीं आया है ओप आई कांट बिलीव तिस बैटरी डेड हो गई तुम्हारा फोन का है राधा की घर में होगा थाइंक यू वेरी मॉच मेरा चार्जर का है टीवी के नीचे वाली कबड में पूर कि अधर पूर की संग्या होगा एम यूदि भीट कre girस टीव खेले डंव देन öhडना हो फूरे मॉच deserve राधा है यूदि मीरस पूर काई फट्रुम्ह करते हैे एमरान दो आपकाश, आपकाश? आपकाश, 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 आपकाश? बन्दों आपको बन्दों कर दो को जो कर दो कर दो दो को, अजगा को नगूकार हम अजगा है, बाद को कर दो को और दो। डॉक्तर, अमा कैसी है, डॉक्तर, अमा कैसी है, डॉक्तर? डॉक्तर, उनके जान को कोई खत्रा नहीं है, डादी, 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 मर गई है, सासुमा, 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 नहीं रहे, खäreल् है नहीं है, सासुमा, सासुमा, सास्तर, नहीं है, सासुमा, जादी, डादी, डादी, त अकाश्ष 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 हे अकाश्ष अकाश्ष दाडी आप रोना बंद करिये दादा मना कर रहे हैं एई तुम थोड़ा चुप रहो मा के मौत का वैसे मी बहुत दुख है मुझे तुम दादा की कहानी मत सुनाओ मुझे दाडी दादी के साथ दादा जी किसी अच्छी जगे पे जा रहे हैं वो दोनों वहां बहुत खुश रहेंगे ऐसा बोल रहे हैं प्लीज स्टॉप इट विकी प्लीज डादी आप हर रोज दादी के फोटो से माफी मांगते हो ना दादा ने आपको माफ कर दिया है इसके बाद आप सौरी मत मांगना महाँ महाँ मेरे अलवा और कोई नहीं जानता है किसलिए डाइदी की वज़े से मम्मी दादा मर गए थे पिताजी मेरे साथ रहने के लिए बेंगलु रुआए थे पापा मैं ओफिस आके आता हूं बेटा मुझे तकलीफ हो रहे है बेटा कल ही सारे टेस्ट किये थे ना डॉक्टर ने कहा की कुछ भी नहीं आप चोटी चोटी बातों पर टेंशन क्यों लेते हो पापा आराम करो कुछ नहीं होगा मैं शाम को आता हूं वह बात निहीं ही बेटा मेरी बात मालों है थे बेटा बेटाकर से अभीचु finger आये तो देख पापा मैं तुम्हारे के नहीं किया था अगर उस दिन में तुम्हारे दादा को होस्पिटर लेकर जाता तो आज दादा तुम्हारे साथ में रहते बैटा अकाश मुझे ड़ लग रहा है आकाश चल दी आओ प्लीज लेकर में बार आए रहा है उस से झादा को झाल झाल आकाश, प्लीज कम आकाश आकाश, तुम क्या कर रहे हो, मुझे डर लग रहा है आकाश, जल्दी आओ आकाश, डाड़ी, आकाश अंकल और जान की आंटी भी अबढ़ जाएंगे डाड़ी, गैप्टेन राजू उनको मार देगा, उसमें बहुत शक्ती है, इसलिए डादा भी दादी को नहीं बचा पाए डाड़ी, ओ शिट, बोहाँ, बोहाँ, आकाश, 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 तुम कहां गए थे, क्या किया, तुमने, नीचे किसी को दिखा क्या, आकाश, तुम क्यों कहित हूँ, बोलो ना, आकाश, कोई दिखा क्या तुम है, क्यों कुछ नहीं बोल रहे हो, देखा किसी देखा मुझे देखा हाँ मैंने तुझे देखा क्या क्या बोल रहे हो हाँ मैंने तुमको देखा तुमको नहाते वक्त सोफे पर बैठते वक्त मैं तुम्हें अच्छी तरह से देख रहा था वाट मैं तुमको कपड़े पहनते वक्त तुमारी सुन्दरता को दे आकाश मैं सहे नहीं कर पा रहा हूं देख कर चुप नहीं रह सकता तुम्हारे कुवारेपन को खत्म करना है मैं तुम्हारी जवानी लूटना चाहता हूं तुम्हारी सुहागराद से मुझे मुक्ति मिलेगी आकाश सुहागराद तुम्हारी होगी मुक्ति मुझे मिलेगी जानू जानू जानू? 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 कहाँ जानू? जानू कहां हो तुम आओ जानू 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 तुम मुझसे बचकर कहीं नहीं जा सकती जानू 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 तुम बचकर कहीं नहीं जा सकती जानू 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 केल मत केलो जानू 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 सो जानू जानू कि आखम रेको कि मेरे पास मताओ आकाश मत पास आओ प्लीज आखाश मैं तुम्हे बता रही हूं देखो मेरे पास मताना मताना पास आकाश मैं बोल रही हूं प्लीज मेरे पास बताना मेरे पास मताना तुम्हारे स्वागरात मेरे साथियों की जानू मेरे पास मताना आकश पास आओ जानू जानू मेरे पास मताना मतमार तुम मेरे पास मताना आकश जानू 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 मेरे बास मुड़ मेरे पास मप onlar पास मेरे पास पासं अगआ जानू जएखँ आमा जएखएस कंवार ऑा जानू, जानू, तुमने मेरे साथ बहुत केल केल लिया। मैंने तुमसे पहले ही का था। आज तुम्हारी सुआगराथ मेरे साथ होगी, और मुझे मुक्ती मिल जाएगी। आकश, आकश! आकश, जानकी, आकश! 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 जानकी, क्या हूँ, सर? चलो, खोलो इसे, सर, मैं खोलता हूँ इसे. सर, यह अंदर से लोग के लगता है, फिर धक्का मारो. आकश! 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 तो फिर, वो बेट से नीचे गिरता है, बेट शीट के अंदर घुश जाता है, तुम्हें दीवार में पटक-पटक के मारता है, वो तुम्हें मारने के लिए सब कुछ करता है, लेकिन रेप नहीं किया. यह कैसी प्राब्लम है? भगवान की शक्ति के आगे भूत के शक्ति कुछ नहीं होती, दुष्ट शक्ति हमें कुछ नहीं करेगी, दुष्ट शक्तियां अपनी चाहत पूरा करने के लिए हम लोगों को वो सिर्फ डरा सकती है, और वो लोग हमारा कुछ नहीं बिगार सकती है, हमारा कुछ बुरा क करने के लिए इन आत्माओं को शरीर की जरूरत होती है आत्माओं के पास शरीर नहीं है ये बात भूल कर वो अपनी इच्छा पूर्थी करना चाहती है लेकिन वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर पाती है उदारन के लिए वो खाना खाना चाहती है तो उस खाने को वो सिर्फ दे में प्रवेश करने लगती हैं और ये आत्माय सचे लोगों के शरीर में ही प्रवेश करती हैं समझ गई ना सो एक आत्मा तुम्हारे पती के शरीर में घुसकर तुम्हारा रेप करने आया है यह कह रहे हो ना तो तुम अपने आप को बचाने के लिए अपने पती पर चाकू से वार करके उसे घायल कर दिया हाँ सर इसकी बात सुनिये सर हम सनाओ है जो तुम मुझसे बता रहे थे वो साहब को भी बताओ सर वो कॉलोनी बनाते समय कॉंट्रेक लेवर को लेकर आया था सर सब लोग उन्हें कैप्टन राज कैप्टन राज कहके बुलाते थे सर वो आदमी नहीं वो राक्षस था सर वो किसी भी लड़की को नहीं छोड़ता था सर नहीं नहीं मुझे कुछ मत करो मुझे छोड़तो मुझे कुछ मत करो नहीं वो छोटी बच्ची को भी नहीं छोड़ता था सर, एक दिन मेरी जवान बैटी को रेप करके उसे मार दिया सर, वो बहुत कमीना था सर, इसलिए हम सब लोग मिलके केपटन राज को भतम कर दिया सर, हमने उसके टुकडे टुकडे करके, कंक्रीट में मिक्स करके दीवार बना यही हुआ था सर, जोरी वेरिफाय किये थे, कर दिया सर, यह बताइए टाइम पिरियड में राजु नाम का व्यक्ति कहीं खो गया है सर, जिसकी कम्प्लेंट उसकी पतनी विजय नगर पॉलिस टेशन में किये, अभी भी उसका नाम मिसिंग लिस्ट में है सर, उसकी फोटो बजाओ, ठीक है सर, तुम्हें रेप करने आया वो भूत है, और वो भूत कैप्टन राज की आत्मा है, हाँ सर, मदमती जी, यस सर, CRPF, CISF, CID, CBI, Task Force, Special Task Force, KTF Log Rounds, क्या सब यहाँ हैं, नहीं सर, सब को फोन करके बोल दो, यस सर, सब ऑफिसर्ज को बुलाने के बाद अरश्ट करने के लिए बोलो, यस सर, हम कनकपुरा रोड में जाके एक दांतरिक को लेकर पता लगाते हैं, यस सर, हाँ, तो भूत वहाँ पर है, हलो, वह भूत वहाँ पर है, नहीं, नहीं, तो फिर कहा है, यहीं पर है, यहाँ, मेरे बगर में पागल की तरह बात मत कर सेल में डाल दूंगा सर रात हो गई है लेडिस को रात में पुलिस स्टेशन में नहीं रख सकते हैं सर ठेक एसे भेज़ दो ले जाओ उसे हेलो कलता समझे कैप्टन राज के बारे में बात करना है ले जाओ उन्हें सर, कैप्टन राजीची फोटो सर वो… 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 प्राब। झाल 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 झाल